Hi guys, मैं हूं मीरा सिंह और आप देख रहे हैं Meerasinghmakeover channel.
Hi guys, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका Meerasinghmakeover channel में। और आज मैं लेके आई हूँ ब्राइडल मेकअप लुक और आई मेकअप लुक मैं पहले फर्स्ट वीडियो में बता चुकी हूँ आप लोगों को, मैंने नीचे मेंशन कर दिया, आप देख सकते हैं। तो आज हम करने वाले हैं ब्राइडल मेकअप लुक। आप देख सकते हैं ये कितना प्रिटी लग रहा है। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना देरी के, let's go.
Face clean मैंने कर लिया है गाइज और मैं दे रही हूँ अपने फेस पे टोनर और टोनर मैं ले रही हूँ बायोटेक का। आप चाहे तो रोज़ वाटर भी देख सकते हैं। और गाइज फर्स्ट पार्ट मैंने डाल दिया है आई मेकअप का। आज ये सेकंड पार्ट है ब्राइडल मेकअप का और ब्राइडल आई मेकअप में फर्स्ट पार्ट डाल चुकी हूँ। अगर जिसने नहीं देखा है तो जाके चैनल पर विजिट करिए और देखिए एंड सीखिए। अगेन मैं मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ सिटाफिल का क्योंकि ये मुझे पसंद है और ये ऑल स्किन टाइप से मैं पहले भी बता चुकी हूँ, तो ये आप लोग भी ले सकते हैं। आपको अलग से और मॉइस्चराइज़र लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और मॉइस्चराइज़र बहुत अच्छे से करना क्योंकि विंटर्स का टाइम आप देख सकते हैं कि बहुत ठंड है, तो मॉइस्चराइज़र अच्छे से करेंगे नहीं तो आपकी स्किन ड्राई होगी तो उस पर बिल्कुल भी मेकअप अच्छा नहीं होगा। तो अगेन मैं ले रही हूँ प्राइमर और प्राइमर देखिए स्विस ब्यूटी का ही ले रही हूँ। ये मुझे बहुत पसंद है क्योंकि इसका फिनिश बहुत अच्छा है। हालांकि प्राइमर मेरे पास और भी है बट ये मेरी स्किन पे बहुत अच्छे से जाता है गाइज। और आपकी स्किन पे जो भी हो आप वो प्राइमर लीजिएगा। और ये प्राइमर जनरली अच्छा ही है लेकिन बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन के लिए ये ठीक नहीं है। अगेन फॉरएवर 52 का ले रही हूँ, देख लीजिए करेक्टर एंड कंसीलर पैलेट। और इसमें से मैंने उठाया ऑरेंज करेक्टर और ऑरेंज करेक्टर मैं वहाँ वहाँ पे लगा रही हूँ जहाँ जहाँ पे मेरे थोड़े से डार्क सर्कल या डार्क स्पॉट या पिगमेंटेशन हल्का सा दिख रहा है, वहाँ पे हमें लगाना है ऑरेंज करेक्टर। तो जब भी डार्क सर्कल या पिगमेंटेशन कुछ भी हो आपको वहाँ पे ऑरेंज करेक्टर लगाना है। अगेन उसको ब्लेंड करना है बहुत हल्के हाथों से गाइस, इतने हल्के हाथों से करना है कि आपका प्रोडक्ट जहाँ है वहीं रहना चाहिए। और जहाँ प्रोडक्ट लगाया आपने वहीं का वहीं देखिए मैं ब्लेंडिंग कर रही हूँ, बिल्कुल भी आपको पूरे फेस पे नहीं करना है। अगेन अब मैं ले रही हूँ इसी पैलेट में से टू शेड डार्कर कंसीलर, जो कि मेरे को जो ऑरेंज करेक्टर लगाया है मुझे उसको करना है हाइट। तो उसको हाइड करने के लिए हमें लेना है टू शेड डार्कर कंसीलर और कंसीलर भी मैं वहीं वहीं पे लगा रही हूँ जहाँ पे हमने ऑरेंज लगाया है क्योंकि हमें ऑरेंज को हाइड करना है। और गाइस ब्यूटी ब्लेंडर जब भी आप यूज़ करें तो गीला करके अच्छे से निचोड़ लीजिएगा, उसमें पानी नहीं रहना चाहिए, बस वो एक डैम्प होना चाहिए, जिससे कि उससे क्या होता है कि आप जो भी ब्लेंडिंग करते हैं तो वो बहुत अच्छे से होती है। ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर कभी भी यूज़ नहीं करना चाहिए और करना भी मत, हमेशा डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर ही यूज़ करना। अगेन देखिए मैं ले रही हूँ पीएससी का फाउंडेशन, ये पैक का फाउंडेशन है और फाउंडेशन तो अच्छा है ही है बट इसकी कैप मुझे बड़ी पसंद है। इतनी अच्छी कैप तो मैक वाले भी नहीं देते हैं <laughs> ना पंप देते हैं मैक वाले, पंप अलग से लेना पड़ता है थाउजेंड रुपीज़ का उसका। तो ये एक तो इसकी बॉटल बहुत अच्छी है तो इसलिए भी मुझे बहुत पसंद है, प्लस इसका फाउंडेशन भी बहुत अच्छा और ये समर के लिए तो हाई अच्छा बट विंटर्स के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि थोड़ा सा रनी है, ये थिक नहीं है और ये बहुत अच्छा ग्लो देता है, आप देख सकते हैं। और ब्रश की हेल्प से लगा रही हूँ पूरे फेस पे। और गाइस फाउंडेशन आपको अपने नेक एरिया पे, आपको एयर पे सब जगह लगाना, जो जो एरिया आपका विजिबल हो रहा है वहाँ वहाँ फाउंडेशन लगाना है, नहीं तो फेस आपका और नेक अलग से दिखेगा तो वो बहुत ख़राब लगेगा। देखिए मैं ब्रश से लगाने के बाद अगेन मैंने उठाया ब्यूटी ब्लेंडर, उससे कर रही हूँ मैं अच्छे से ब्लेंड, क्योंकि ब्यूटी ब्लेंडर से जो ब्लेंडिंग आती है ना वो किसी से भी नहीं आती। और गाइस जो लोग भी मेरे चैनल पर नए हैं, जो लोग भी मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिएगा and hit the bell icon and share भी कर दीजिएगा। और देखिए ये अच्छे से हो गया है बिल्कुल, आप देख सकते हैं ब्लेंडिंग कितने अच्छे हो गई है। अगेन मैं ले रही हूँ ये लूज़ पाउडर, और लूज़ पाउडर आपको लगाना है और लूज़ पाउडर आपको लगाना है बिल्कुल। देखिए पफ की सहायता से मैं लगा रही हूँ लूज़ पाउडर, और लूज़ पाउडर बहुत अच्छे से लगाना है क्योंकि हमें बेकिंग बहुत ज़रूरी है। लेकिन कई बार ना लूज़ पाउडर लोग अवॉइड भी कर जाते हैं, क्यों? क्योंकि जिनकी स्किन बहुत ड्राई होती है, कई बार फाउंडेशन इतना अच्छा लगता है कि लूज़ पाउडर नहीं लगाते हैं तो चल जाता है, ऐसी कोई इमरजेंसी नहीं है। लेकिन अगर आप लगा लेते हैं तो लॉक हो जाता है, जो बेक हो जाता है फाउंडेशन वो भी ज़रूरी है। अगेन देखिए मैंने अगेन वही फॉरएवर फिफ्टी टू की पैलेट से उठाया है कंसी आ, क्या कहते हैं कंटोर, और मैं दे रही हूँ कंटोर। देख लीजिए कंटोर कैसे कर रही हूँ मैं, नोज़ पे, अपने चिक्स पे एंड फॉरहेड पे एंड चिन एरिया पे करूँगी। और देख सकते हैं कंटोरिंग आपको कैसे करनी है गाइस। कंटोरिंग बहुत आगे तक नहीं करनी है, इसे आपको वहीं तक करनी है जहाँ आपका जो आई का बॉल आता है, बस वहीं तक करनी है, बहुत ज़्यादा नहीं करनी। अगर देख सकते हैं और कंटोरिंग अच्छे से नहीं करेंगे तो फेस आपका इन्हेंस करके नहीं दिखेगा, तो कंटोरिंग मस्ट है, कंटोरिंग जरूर करेगा। फेस पतला है तो भी हल्की कंटोरिंग करिएगा, अगर फेस बहुत चबी है तो भी करेगा, कंटोरिंग जरूर करेगा। कंटोरिंग के बिना फेस बिल्कुल अधूरा है। जैसे मेरे फेस को कंटोरिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी कंटोर है, मेरा फेस पतला है, लंबा है, लेकिन मैं फिर भी करती हूँ क्योंकि इससे क्या फीचर्स इन्हेंस करके निकल के आते हैं और वो बहुत अच्छे लगते हैं। और अगेन देखिए ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से इसे कर दीजिएगा ब्लेंड, बस इतना ब्लेंड होना चाहिए कि एक हार्श लाइन नहीं दिखनी चाहिए कंटोरिंग की। तो आप देख सकते हैं मैं अच्छे से कर रही हूँ ब्लेंड, और क्योंकि हार्श लाइन दिखेगी तो वो अलग से अच्छी नहीं लगेगी। अगर मैं देखिए ये ली है मैं आई मैजिक की पैलेट, और ये आई मैजिक की जो ब्लशर पैलेट है अमेजिंग है, अमेजिंग, बहुत अच्छी है। और इसमें सिक्स शेड है और डार्क से लेके लाइट स्किन तक के शेड हैं, तो आप कोई भी शेड ले सकते हैं, आपको अलग से ब्लशर खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये मुझे बहुत पसंद है, पर्सनली मुझे बहुत पसंद है और ये बहुत अच्छी पैलेट है। तो देखिए इसमें से मैंने थोड़ा सा पिंक शेड और dark pink and peach mix करके लगाया। अगेन ये है नायका का हाइलाइटर जो मैं यूज़ कर रही हूँ, और ये नायका का हाइलाइटर इसमें टू शेड हैं, एक गोल्डन है और सिल्वर है, और मैं हल्का सा सिल्वर एंड गोल्डन दोनों मिक्स करके लगाती हूँ। आप चाहे तो सिर्फ सिल्वर और गोल्डन भी लगा सकते हैं, डिपेंड करता है आपकी स्किन कैसी है। अगेन देखिए फिर मैंने फॉरएवर फिफ्टी टू की ये करेक्टर पैलेट उठाई और इसमें से मैं ले रही हूँ हाईलाइटर, आप देख सकते हो, और मैं कर रही हूँ अपने हाई पॉइंट्स को हाईलाइट्स कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। और हाई पॉइंट्स को जब आप हाईलाइट करते हैं तो आपको सिर्फ वहीं वहीं लगाना है, जहाँ जहाँ जो जो पॉइंट्स आपको इन्हेंस करके दिखाने हैं। आप देख सकते हैं मैंने कहाँ कहाँ लगाया है।
एंड उसके बाद इसको वहीं का वहीं ब्लेंड कर देना है, पूरे फेस पे नहीं फैलाना है, क्योंकि अगर आप पूरे फेस पे फैलाएँगे, आप ऑलरेडी पूरे फेस पे आधा मेकअप कर चुके हैं। तो आप देख सकते हैं ये हाई पॉइंट्स पे ही लगाते हैं। देखिए फॉरहेड पे एंड आईज़ के नीचे, जो कि जब हमारे फ़ोटो खींचते हैं हम लोग, जो भी वीडियो बनाते हैं तो हम लोग का फेस सबसे ज़्यादा जो हाईलाइट्स होता है, तो आप देख सकते हैं एंड नोज़ पे। और इसको भी बहुत हल्के हाथों से ब्लेंड करना है, रगड़ना नहीं है, ऐसे डैब डैब करके ब्लेंड करना है, वरना नीचे का सारा प्रोडक्ट हट जाएगा और सब ब्यूटी ब्लेंडर में आ जाएगा, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, आप देख सकते हो। और ये वहीं का वहीं मैं ब्लेंड कर रही हूँ गाइस। और देखिए अगेन मैं नोज़ पे हाईलाइटर दे रही हूँ, क्योंकि नोज़ पे मैंने हाईलाइट हाई कंसीलर नहीं लगाया था, तो इसलिए बाद में मैं हाईलाइटर नोज़ पे दे रही हूँ। एंड अगेन मैंने उठाई है पिंक कलर की लिपस्टिक, और लिपस्टिक मेरी पिंक कलर की मेबेलिन की है और ये अच्छी है, मेबेलिन सुपर स्टे की है। और मैं पिंक लगा रही हूँ क्योंकि आज मेरा मेकअप थोड़ा पर्पल है, क्योंकि मेरा ड्रेस पर्पल है, तो लिपस्टिक थोड़ी पिंक चल रही है। अगेन ये लिया है मैंने स्विस ब्यूटी का मेकअप फिक्सर, और मेकअप फिक्सर अच्छा है। और मेकअप फिक्सर जब भी आप लगाते हैं, थोड़ा सा जब ज़्यादा लगाते हैं तो आप उसको अच्छे से ब्लेंड भी कर सकते हैं ब्यूटी ब्लेंडर से। अगेन ये आ गई है मेरी प्रीटी सी बिंदी, जो मुझे बहुत पसंद है लगाना। अगेन गाइज ये है ब्राइडल मेकअप का फाइनल लुक, आप देख सकते हैं ये कितना प्रीटी लग रहा है। तो ये फाइनल लुक है गाइज, और अगर ये फाइनल लुक आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिएगा, एंड वीडियो को लास्ट तक देखा करिए, क्योंकि अगर आप वीडियो लास्ट तक नहीं देखेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा किसके बाद क्या लगाया है। तो आप देख सकते हैं मेकअप का फाइनल लुक कितना अच्छा लग रहा है ब्राइडल मेकअप का। और ब्राइडल मेकअप ये आप लोग बहुत इजी तरीके से आप खुद का भी कर सकते हैं, घर में किसी की शादी है उनका भी कर सकते हैं, और अपना क्लाइंट का भी कर सकते हैं, क्योंकि आप उस पर लहंगा दे सकते हैं। आपको जो वेयर करना है, मेरे पास यही ड्रेस थी, मैंने यही वेयर की है, यही वेयर करके दिखाई है आपको। और आप देख सकते हैं इस पर ये कितना अच्छा लग रहा है गाइज़। तो गाइज़ वीडियो देखते रहिए एंड सीखते रहिए। और गाइज़ देखने से कुछ नहीं होता, मैं हमेशा बोलती हूँ आप मेकअप करने की प्रैक्टिस किया करिए, क्योंकि वीडियो तो देखने से कुछ नहीं होता, वीडियो तो सब देखते हैं। जब तक आप इसको प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आपको मेकअप नहीं आएगा। तो प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है गाइज़, तो प्रैक्टिस करते रहिए, देखते रहिए। मिलती हूँ फिर से एक नया ट्यूटोरियल लेके नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।